अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। हाजिर हूँ एम एफ English Center से। तो स्टूडेंट आज जो है वो Hooke's law को करेंगे, ठीक है। Hooke's law ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लॉ है। जैसे कि हमने Newton second law of motion पढ़ा था ना, F is equal to M A, तो इसी उसी तरह से ना ये हुक लॉ भी है, ठीक है। यहाँ भी जो है हम फोर्स को स्टडी करते हैं, लेकिन फोर्स का स्प्रिंग पे क्या असर पड़ता है इस चीज़ को देखते हैं। तो इम्पोर्टेंट जो है ये लेक्चर है, Hooke's law जो है वो पेपर में आ सकता है। तो मैं आपसे कहूँगा कि लेक्चर को पूरा देखिएगा और इंशाल्लाह Numerical भी, इसके दो Numerical हैं, एक सेल्फ असेसमेंट क्वेश्चन में Numerical है और एक नीचे Numerical दिया हुआ है। ये दोनों Numerical भी आज ही की वीडियो में मैंने आपको कराने हैं और हुक लॉ को अच्छी तरह समझाना है, पेपरों में आ सकता है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो पूरी वीडियो को देखिएगा। तो यहाँ मैं आपसे कहूँगा क्या है, अगर आपको नोट्स चाहिए तो कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा फिजिक्स के और इस्लामियत के, उर्दू के, इंग्लिश के। ये तीन चार नोट्स जो हैं ये बन गए हैं और बाकी इन प्रोसेस हैं, जैसे जैसे बनते जाएंगे इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता जाऊँगा, ठीक है। तो चलें Hooke's law की तरफ आ जाते हैं और Hooke's law पे बात करते हैं। Robert Hooke, an English scientist, first described the mathematical pattern of stretching a spring. He observed the dependence of displacement or size of the deformation upon the deforming force or load. Hooke's law state that. देखिए स्टूडेंट, इसमें क्या बात की जा रही है सबसे पहले तो ये समझा देता हूँ। देखें, इस लॉ को जिस साइंटिस्ट ने पेश किया था उसका नाम है रॉबर्ट हुक, ठीक है। रॉबर्ट हुक पढ़ लीजिए या रॉबर्ट हॉक जो है इनका नाम है। तो इसे अक्सर हुक लॉ बोला जा रहा होता है या हॉक लॉ जो है इसे कहा जा रहा होता है। तो इस लॉ में आपने ये देखना है कि जब स्प्रिंग पे फोर्स लगाते हैं ना तो कितना डिस्प्लेसमेंट कवर होता है और वो डिस्प्लेसमेंट जो कवर होता है वो किस किस चीज़ पर डिपेंड करता है। तो यहाँ पर ये जो लॉ है वो साइंटिस्ट के नाम पर ही जो है वो दिया गया है, यानी इसको साइंटिस्ट का ही नाम दिया गया है। अच्छा, अब इसमें हमने क्या देखना है, इसमें हमने ये देखना है कि जब हम फोर्स अप्लाई करते हैं ना, फोर्स अप्लाई करने से स्प्रिंग जो है ना वो डिफॉर्म होता है, यानी शक्ल तब्दील करता है अपनी और उसकी लेंथ में इंक्रीजमेंट आता है। यहाँ पर ना डिस्प्लेसमेंट को एक्सटेंशन कहेंगे हम, यानी पीछे जो हमने एक्सटेंशन पढ़ा था ना, यहाँ पर उसे डिस्प्लेसमेंट कहा जाएगा, यानी जितनी एक्सटेंशन हो रही है वही चीज़ डिस्प्लेसमेंट होगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखें, आपको मैं इसकी जो है वो इस लॉ की जो स्टेटमेंट है वो पढ़ के बताता हूँ। Within elastic limit the displacement produce in the spring is directly proportional to the force apply. तो बहुत सिंपल लॉ है, कोई भी मुश्किल लॉ नहीं है, इसकी मैथमेटिकल फॉर्म है। सबसे पहले ये देखिए कि ये F is equal to K X, ठीक है। इसको पहले हम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के साइन में लिख लेते हैं, प्रोपोर्शनैलिटी के, कि F डायरेक्टली प्रोपोर्शनल X। अच्छा, एक बात याद रखिएगा कि जब भी प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाते हैं ना, हमेशा इक्वल टू और एक कांस्टेंट लगाया जाता है। तो यहाँ पर हमने लिख लिया कि F इक्वल टू और कांस्टेंट, ठीक है। अब कांस्टेंट कौन सा लगेगा वो मैं आपको समझा कर बताऊंगा, ठीक है, डायरेक्ट नहीं वरना तो समझ नहीं आएगी बात। देखिए मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ कि ये आपके पास है एक स्प्रिंग है, यहाँ पर आपके पास ये एक स्प्रिंग है।
तो हुक लॉ इसके ऊपर बात करता है, ठीक है। हुक लॉ की हुक लॉ किस पे बात करता है, इस पे बात करता है कि जैसी ही आप इस पे फोर्स लगाओगे इस स्प्रिंग पे, तो इसके डिस्प्लेसमेंट में यानी इसकी लेंथ में इजाफा हो जाएगा। जैसी ही फोर्स लगाओगे, ये देखें ये बढ़ गया, इसको थोड़ा सा और मैं, ये हमारे पास बढ़ गया, यानी जितना ज़्यादा आप फोर्स अप्लाई करोगे उतना ज़्यादा जो है वो डिस्प्लेसमेंट में इजाफा आएगा। और एक बात का ध्यान रखना है जो कि मैं पहले भी लेक्चर्स में बता चुका हूँ कि अगर फोर्स इतनी ज़्यादा लगाई कि वो जो है स्प्रिंग की लिमिट से बाहर हुई, तो लिमिट यानी स्प्रिंग जो है वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन में वापस नहीं आएगा। और यहाँ पर लॉ में भी एक बात इन्होंने लिख के दी हुई है, विद इन इलास्टिक लिमिट, यानी इलास्टिक लिमिट में रहना है, यानी इतनी फोर्स आपने अप्लाई नहीं करनी है कि ये स्प्रिंग दोबारा अपनी ओरिजिनल पोजीशन में दोबारा ना आ सके। अगर ज़्यादा फोर्स अप्लाई कर दी तो स्प्रिंग खिंचा का खिंचा रह जाएगा। आप इसकी एग्जाम्पल यानी इसको खुद भी चेक कर सकते हैं करके कि आपके पास बॉल पेन में एक जो है स्प्रिंग मौजूद होता है, जब बॉल पेन ख़त्म हो जाए उस स्प्रिंग को निकालें, थोड़ा सा खींचें बिल्कुल और छोड़ दें तो दोबारा ओरिजिनल पोजीशन में आ जाएगा। लेकिन ज़्यादा जब खींच देंगे ना तो वो परमानेंटली डिफॉर्म हो जाएगा, यानी अब वो दोबारा ओरिजिनल पोजीशन में इस हाल में नहीं आ सकेगा, बल्कि ऐसा टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा, ऐसा टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा, ठीक है। करके चेक कीजिएगा, आप समझ जाएंगे। और लेंथ में तो उसके इजाफा आ ही जाएगा। तो हुक लॉ जब तक एप्लीकेबल रहेगा, ये बात याद रखिएगा, अक्सर बच्चे इस चीज़ में कंफ्यूज हो जाते हैं कि हुक लॉ हर वक्त एप्लीकेबल रहता है स्प्रिंग पे। नहीं, हुक लॉ जब भी एप्लीकेबल रहता है जब जो है हम फोर्स स्प्रिंग लिमिट के अंदर, इलास्टिक लिमिट के अंदर रह के लगाएं। फिर रिपीट करता हूं कि हुक लॉ जब एप्लीकेबल रहता है जब हम इलास्टिक लिमिट के अंदर रहकर फोर्स लगाएं, यानी इतनी फोर्स लगाएं कि वो जब हम फोर्स लगाना बंद करें तो स्प्रिंग दोबारा इस पोजीशन में वापस आ जाए, ठीक है। ऐसा ना हो कि वो तीसरी वाली पोजीशन यानी ये वाली पोजीशन में चला जाए, तो हुक लॉ एप्लीकेबल नहीं रहेगा। इतनी फोर्स लगाएं कि ये जो है ये खींचे, थोड़ा इसमें डिस्प्लेसमेंट में इजाफा आए, लेकिन जब फोर्स लगाना बंद करें तो दोबारा इस पोजीशन में आ जाए। चलें अब आ जाएं कांस्टेंट के ऊपर बात करते हैं कि कांस्टेंट क्या है। इसका जो कांस्टेंट है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको हमें पढ़ना होता है। जैसे F is equal to M A के फॉर्मूले में पढ़ा था तो मास आपको पता था क्या था, लेकिन यहाँ पर जो कांस्टेंट है इसको देखते हैं। देखिए यहाँ पर जो कांस्टेंट लगेगा वो लगेगा के। अब ये के क्या है, देखें ये के जो है वो स्प्रिंग कांस्टेंट कहलाता है, स्प्रिंग कांस्टेंट। अच्छा, स्प्रिंग कांस्टेंट आपको नीचे ही लिख के दिया हुआ है, where K is spring constant stiffness of spring, यानी ये जो है क्या होता है कि ये बताता है कि स्प्रिंग जो है हमारे पास वो कितनी जो है वो बर्दाश्त कर सकता है फोर्स को, यानी हर हर स्प्रिंग के लिए के की वैल्यू अलग अलग होगी। आपको पता है कुछ स्प्रिंग होते हैं बहुत मजबूत कि आप उन्हें हाथ से नहीं दबा सकते, जैसे कि बाइक्स के, कार के, हर जो मैकेनिकल चीज़ उसमें स्प्रिंग होता ही है अमूमन, ठीक है। जैसे कि गाड़ियाँ हो गई, उसमें हर जगह बहुत स्प्रिंग इस्तेमाल हो रहे होते हैं। तो आप बाइक के स्प्रिंग को देखा होगा आपने, जहाँ पीछे का पिछला टायर जो होता है, पिछले टायर में भी एक स्प्रिंग लगा हुआ होता है जो कि आप देख सकते हैं, जो कि ढका हुआ नहीं होता। अगर आप उसे हाथ से दबाएं नहीं दबेगा, क्यों? क्योंकि उसकी के की वैल्यू अलग होगी। अब आप बॉल पेन का स्प्रिंग है, इजीली उसको कंप्रेस भी कर सकते हैं और स्ट्रेच भी कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि उसकी के की वैल्यू अलग है। तो ये जो के की वैल्यू होती है ये अलग-अलग होती है हर स्प्रिंग के लिए, ठीक है। तो इस बात को आपने जो है वो याद रखना है कि के की वैल्यू अलग-अलग होगी हर स्प्रिंग के लिए। तो देखें आगे आपको एक और बात बताई जा रही है जो कि मैंने आपको पहले ही एक्सप्लेन कर दी थी हुक लॉ के बारे में, कि अगर आपने हुक लॉ लगाना है किसी भी स्प्रिंग पे तो इस बात का ख्याल रखना है कि इतनी फोर्स लगाएं कि दोबारा ओरिजिनल पोजीशन में आ जाए चीज़। अगर ओरिजिनल पोजीशन में नहीं आएगी तो वो हमेशा के लिए क्या होगी, डिफॉर्म हो जाएगी, यानी ख़राब हो जाएगी। यहाँ पे यही कहा जा रहा है कि Hooke law is applicable to all kinds of deformation and all kinds of matter, solid, liquid or gas within certain limit. देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि हुक लॉ से आप सिर्फ स्प्रिंग ही की नहीं बल्कि दूसरी जो चीज़ें होती हैं जैसे कि सॉलिड, आपको पता है सॉलिड भी बहुत सारी सॉलिड ऐसी चीज़ें होती हैं जिसके अंदर इलास्टिक इलास्टिसिटी मौजूद होती है, यानी अगर उसे हम खींचें और उसको वापस छोड़ दें तो वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन में आ जाता है। इसी तरह से रबड़ है, रबड़ कोई स्प्रिंग नहीं है, आपको पता है, ठीक है, वो एक मटेरियल है, वो एक जो है हमारे पास एक मैटर है, सॉलिड मैटर है। तो जब आप उसे खींचते हैं तो वो खींचता है, छोड़ते हैं तो दोबारा अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे आ जाता है। तो आप हुक लॉ उस पर भी लगा सकते हैं, रबड़ पर, स्केल पर भी लगा सकते हैं कि हम कितनी फोर्स लगाएंगे तो कितना जो है वो डिस्प्लेसमेंट में इजाफा आएगा। लेकिन मसला यहाँ पर यह है कि आपको के की वैल्यू पता होनी चाहिए, ठीक है। अगर के की वैल्यू पता है तो आप उसके ऊपर भी हुक लॉ लगा सकेंगे ईजिली। और जब भी आपको जो है वो दिया जाएगा Numerical तो उसमें के की वैल्यू ज़रूर बताई जाएगी, या फिर आपको फोर्स दे दिया जाएगी और डिस्प्लेसमेंट दे दिया जाएगी और के की वैल्यू निकालने का कहा जाएगा। तो जब भी मैं ये चीज़ करता हूँ कि पहले टॉपिक समझाता हूँ पूरा ब्रीफ, उसके ऊपर जो है वो आपको ब्रीफ उसका डिस्क्रिप्शन देता हूँ, ब्रीफ उसके ऊपर जो है वो मैं डिटेल लेक्चर दे देता हूँ, फिर Numerical कराता हूँ, तो Numerical बहुत आसान हो जाता है। और बहुत से बच्चों के ग्रुप के बच्चों के जो है कमेंट इस चीज़ पर रहते हैं मुझे कि सर पहले जो है वो आप टॉपिक कराया करें उसके बाद Numerical, ताकि समझ में आए बात। डायरेक्ट Numerical करा दूंगा, Numerical तो हो जाएगा और मैं समझा भी दूंगा आपको, लेकिन आपको कुछ समझ नहीं आएगा, पढ़ने में मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि आपको पता ही नहीं होगा कि मैं बात क्या कर रहा हूँ। अगर डायरेक्ट Numerical कराता तो के आपको समझ नहीं आता, बस मैं ये बोल देता कि ये कांस्टेंट है, वैल्यू दी हुई होगी लगा दीजिएगा। लेकिन अब के समझा दिया है कि के क्या होता है, हर स्प्रिंग के लिए अलग-अलग होता है और ये बताता है कि कौन सा स्प्रिंग जो है वो कितनी लिमिट हमारे पास रखता है और कितना बर्दाश्त करेगा।
तो के की वैल्यू हर स्प्रिंग के लिए अलग अलग रहेगी, एक स्प्रिंग के लिए के की वैल्यू याद करके तमाम में पुट नहीं कीजिएगा, ठीक है। कांस्टेंट में अक्सर ऐसा होता है ना कि बच्चे बोलते हैं कांस्टेंट है, जैसे कि जी की वैल्यू कांस्टेंट है तो जहां भी आए पुट कर दो, ऐसा वाला कांस्टेंट नहीं है ये, ये सिर्फ एक खास स्प्रिंग के लिए कांस्टेंट है, यानी अगर उसी तरह का स्प्रिंग बार बार दिया जाएगा ना आपको तो ही ये वैल्यू डलेगी, लेकिन अगर अलग किस्म का स्प्रिंग दे दिया तो इसकी वैल्यू अलग डलनी है, ठीक है। तो यहाँ पर यही कह रहे हैं कि ये जो हमारे पास हुक लॉ है ये आप और चीज़ों पर भी लगा सकते हैं, सॉलिड पर, लिक्विड पर और गैस पर। यानी जब अगर उनका इलास्टिक लिमिट में रहकर उसको आप खींचें और वो खींचकर दोबारा ओरिजिनल पोजीशन में आ रहा है तो उसके ऊपर आप फिर हुक लॉ लगा सकते हैं। फिर सुनिए कि जब लगा सकते हैं कि आपने उसे खींचा, वो दोबारा ओरिजिनल पोजीशन में आ गया तो हुक लॉ लगा लीजिए। लेकिन ऐसा नहीं कि अगर आपने उसे खींचा, जैसे कि मेरे पास ये मार्कर है, मैंने इसे ही यूं करा तो अब ये दोबारा अपनी खुद ब खुद ओरिजिनल पोजीशन में नहीं आएगा। लेकिन यहाँ पर मैं मार्कर और इसके साथ स्प्रिंग लगा दूं और खींचूं, दोबारा जब छोड़ूं तो अपनी ओरिजिनल पोजीशन में आ जाए, तो इस कंडीशन में इसके ऊपर क्या लग सकेगा, हुक लॉ लग सकेगा, क्योंकि ये अपनी ओरिजिनल पोजीशन में दोबारा आ सकता है। लेकिन इलास्टिक लिमिट का ध्यान रखना है कि इलास्टिक लिमिट जो है वो वायलेट नहीं होनी चाहिए, यानी इतनी फोर्स नहीं लगाना कि फिर वो दोबारा ओरिजिनल पोजीशन में ना आए। लेकिन ग्राफ देखें, ग्राफ से बहुत अच्छी तरीके से बात समझ में आएगी। और मैं आपको ये बात बता चुका हूँ, यहाँ पर जो डिस्प्लेसमेंट है वो एक्सटेंशन ही है, ठीक है। जो डिस्प्लेसमेंट है वो एक्सटेंशन ही है, जितना ज़्यादा डिस्प्लेसमेंट बढ़ रहा है यानी उतनी ही ज़्यादा उसमें खिंचाव आ रहा है, एक्सटेंशन आ रही है, ठीक है। तो चलें यहाँ पर देखें, यहाँ पर क्या बात की जा रही है कि आपके पास फोर्स है और एक्सटेंशन है, यानी आप फोर्स अप्लाई करते गए। यहाँ पर देखें, यहाँ पर ये आपको ग्राफ बना के दिया हुआ है, यहाँ पर F यानी फोर्स और ये X extension कह लीजिए, ई एक्स एक्सटेंशन या डिस्प्लेसमेंट कह लीजिए, ठीक है, दोनों ही सही है, दोनों ही सही है। देखिए आप फोर्स अप्लाई करते गए, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ना, तो कैसा ग्राफ आएगा, स्ट्रेट लाइन, ठीक है। तो आप फोर्स अप्लाई करते गए, ये बढ़ता गया, ठीक है, ये जो है बढ़ता गया, हुक लॉ लगता गया, बढ़ता गया। लेकिन अगर आप इस पी पॉइंट को टच करेंगे, अगर इतनी फोर्स अप्लाई की कि ये पी पॉइंट टच हो गया, तो आपके पास क्या होगा कि अब हुक लॉ एप्लीकेबल नहीं रहेगा। यहां से ये आने के बाद जो है ये यूं कर्व हो जाएगा, ये बैंड हो जाएगा, ठीक है। क्यों ऐसा क्यों हो रहा है कि अब जो है स्प्रिंग अपनी दोबारा ओरिजिनल पोजीशन में वापस नहीं आ पाएगा पी पॉइंट तक। इसीलिए जब भी आपने ध्यान रखना है, जब भी आप कोई चीज़ को स्ट्रेच कर रहे हैं या किसी चीज़ को मुड़ा रहे हैं, तो इतना मुड़ाएं कि उसके अंदर दोबारा वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन में चली जाए। ऐसा नहीं हो कि बहुत ज़्यादा अप्लाई कर दिया फोर्स तो वापस नहीं आ पाए। देखिए आपने ये जो एग्जाम्पल है वो सुनी होगी कि रस्सी को ज़्यादा खींचो तो टूट जाती है, या रस्सी को ज़्यादा बल दो तो टूट जाता है, टूट जाती है। तो ये इसी तरह से ये भी है कि अगर ज़्यादा स्प्रिंग पे फोर्स लगाई तो बात ख़त्म। तो यहाँ पर स्टूडेंट आप एक और चीज़ देख लीजिएगा कि एक्स यानी हम डिस्प्लेसमेंट की बात कर रहे हैं, ठीक है, एक्स यानी डिस्प्लेसमेंट यहाँ पर डी से डिनोट नहीं किया जाता, मैंने यहाँ आपको बताने के लिए कर दिया था, लेकिन यहाँ डी से डिनोट नहीं किया जाएगा, डिस्प्लेसमेंट को एक्स से डिनोट किया जाएगा। ठीक है, तो टॉपिक आपको पूरा समझ में आ गया कि क्या चीज़ क्या है। और एक चीज़ और देख लीजिए कि ये जो के है ना हमारे पास, इसका यूनिट भी है न्यूटन पर मीटर। ठीक है, डिस्प्लेसमेंट का यूनिट तो आपको पता है कि मीटर होता है और जो फोर्स का यूनिट है वो न्यूटन होता है। इसको इस तरह भी लिख सकते हैं आप, दोनों तरीके से लिखा जा सकता है इसको कि न्यूटन मीटर इनवर्स, इनवर्स यानी हम एक्स एम को ऊपर ले जा रहे हैं तो उसके साथ इनवर्स का साइन आ गया। ठीक है, तो I hope बात अच्छी तरह समझ में आ गई होगी। Numerical की तरफ मूव करते हैं जो कि इंपॉर्टेंट चीज़ है और पेपर में ज़्यादा आपको मुश्किल कर सकता है Numerical, लेकिन आसान Numerical है, बस फॉर्मूला लगाना है और चीज़ निकालनी है हमने। ठीक है, तो चलें Numerical शॉर्ट शुरू करते हैं इसका। तो Numerical स्टूडेंट हमारे पास है वर्क एग्जाम्पल वन, यानी अभी तक इसमें हमारा पहला ही Numerical आया है जो एग्जाम्पल के तौर पे दिया गया है। तो कहा जा रहा है कि a spring has spring constant, यानी स्प्रिंग कांस्टेंट किसे कहा था हमने, के को कहा था। ठीक है, मैंने बोल दिया था स्प्रिंग कांस्टेंट के है, और यूनिट से भी आप पहचान सकते हैं, दो तीन चीज़ें हैं पहचानने की, अक्सर आपको के लिख के नहीं दिया जाएगा, स्प्रिंग कांस्टेंट लिख के दिया जाएगा। तो यूनिट से पहचान लीजिएगा कि न्यूटन मीटर इनवर्स यानी के की वैल्यू दी हुई है। तो ये आपको कितने दिए हुए, तीस न्यूटन मीटर इनवर्स। अच्छा, what load is required to produce an extension of four metre. तो यहाँ पर मैंने आपको पहले ही कह दिया था, देखें जब भी मैंने आपको पहले लेक्चर समझा, पहले मैंने टॉपिक समझा, उसके बाद आप इस पर आया। एक्सटेंशन मैंने किसे कहा था, एक्सटेंशन डिस्प्लेसमेंट होगा। ठीक है, तो डिस्प्लेसमेंट को यहाँ हम एक्स से शो करेंगे, फोर मीटर का दिया हुआ है। अब आपने क्या पता करना है, अब आपने सिंपल यहाँ पर जो है वो टू फाइंड हमने क्या करना है, यहाँ पर हमने टू फाइंड करना है फोर्स को। कहा जा रहा है ना कि व्हाट लोड इज रिक्वायर्ड, यानी कितना लोड यानी कितनी फोर्स चाहिए होगी हमें कि चार मीटर का जो है वो एक्सटेंशन आ जाए, यानी चार मीटर का डिस्प्लेसमेंट कवर हो जाए। तो चलें आ जाए इसको पता करते हैं। तो सोल्यूशन लिखते हैं। तो ये आ गई हमारे पास F is equal to K X, formula हम पीछे देख चुके हैं और पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो के की वैल्यू आपके पास है थर्टी और फोर, क्या फोर कौन सी चीज़ है, फोर आपके पास है यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट। ठीक है, चलें इसे मज़ीद सॉल्व करते हैं। तो जो ग्रुप वाले बच्चे हैं वो इसकी जो है वो क्या किया, प्रैक्टिस करके मुझे सेंड कीजिएगा, इंशाल्लाह मैं उन्हें उनके जो है ये चेक करूँगा कि उन्होंने किस तरह से इसे किया है। ठीक है, मैं आपको फिर डिफरेंट बनाकर भी उधर सेंड कर दूंगा। तो एक सौ बीस न्यूटन आ रहा है मेरे पास, ठीक है, वन ट्वेंटी न्यूटन, तो बिल्कुल यही दिया हुआ है आपको, और जो है यूनिट ज़रूर लगा दीजिएगा। चलें, ये तो आसान था, लेकिन यहाँ पर अब आ जाए सेल्फ असेसमेंट क्वेश्चन पे। तो बच्चे बोलते हैं कि सर सेल्फ असेसमेंट क्वेश्चन भी जो है वो लेक्चर के साथ ही करवा दिया करें ताकि आसानी हो जाए। तो बिल्कुल आपकी फरमाइश पे सेल्फ असेसमेंट क्वेश्चन भी साथ ही करवा देता हूँ। ठीक है, देखें बेहतरी जब ही आएगी तालीम में जब टीचर और बच्चे मिलकर एक जो है वो पॉलिसी बनाए कि पढ़ना है तो किस तरह पढ़ना है।
अक्सर आपने देखा होगा कि पढ़ाई इस तरह होती है कि जो टीचर के दिमाग में है, जो टीचर ने सोचा आपको आके बता दिया, पढ़ा दिया। एक अच्छा तरीका है क्योंकि टीचर जो है वो माँ बाप का दर्जा रखता है, तो बेहतर फैसला कर कर आता है स्टूडेंट्स के लिए कि आज ये लेक्चर पढ़ा दूंगा, आज ये लेक्चर करा देंगे और कल वो करा देंगे लेक्चर। लेकिन अगर बच्चों को भी इन्वॉल्व कर लिया जाए कि बेटा आज हमने ये पढ़ना है, आप क्या पढ़ना चाहते हैं बता दीजिए, कल हम वो पढ़ेंगे, तो इससे क्या होगा, फिर एक अच्छा एनवायरनमेंट बनेगा और बच्चों को भी महसूस होगा कि हाँ हमने टीचर को बोला था कि टीचर आज आपने ये पढ़ाना है और टीचर वही हमें पढ़ा रहा है, तो हमारी भी बात टीचर सुनता है, ठीक है। तो इससे पढ़ने में भी मज़ा आएगा, फिर बच्चों को भी जो एहसास होगा कि हमारे कहने पे टीचर कर रहा है तो हमें भी ध्यान देकर करना है। तो आपके कहने पे ये मैं कर रहा हूँ, तो आपने इसे अच्छी तरह से ध्यान देना है और हो सके तो खुद से कर कर मुझे सेंड कर देना है, बिल्कुल इसी तरीके से होगा। तो यहाँ कहा जा रहा है कि how much force is needed, कितनी फोर्स आपको ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर तो हम गिवन डेटा में सिर्फ जो चीज़ें दी हुई हैं वो लिखेंगे, जो फाइंड करना है ना वो नीचे लिखूंगा मैं, ठीक है। To pull a spring to a distance of, देखें यहाँ पर एक चीज़ देखें, तीन तरीके से जो है वो डिस्प्लेसमेंट को बोल रहे हैं ये। कभी एक्सटेंशन वो एक्सटेंशन बोल देते हैं, एक्सटेंशन मैंने आपको बताया था क्या था, डिस्प्लेसमेंट। कभी सीधा डिस्प्लेसमेंट कह देंगे, लेकिन कभी डिस्टेंस कह देंगे। तो यहाँ इन्होंने डिस्टेंस का वर्ड इस्तेमाल कर लिया है, तो कोई मसला नहीं है। डिस्टेंस आपने यूनिट याद रखना है, यूनिट तो आपको पता है ना कि थर्टी सेंटीमीटर। अब आप बोलेंगे सर मीटर यूनिट होता है, तो कोई बात नहीं है, थर्टी सेंटीमीटर को कन्वर्जन कर देते हैं, हम हंड्रेड से डिवाइड कर देते हैं, हमारे पास ये मीटर में आ जाएगा, ठीक है। तो थर्टी डिवाइडेड बाय हंड्रेड आपके पास होता है zero point three, zero point three metre. Conversion क्यों की? क्योंकि जितने भी हमने यूनिट डालने हैं ना फॉर्मूले में, हुक लॉ में, वो ऐसा यूनिट डालने हैं। तो सेंटीमीटर ऐसा यूनिट नहीं होता, मीटर ऐसा यूनिट होता है। अच्छा, तो द स्प्रिंग कांस्टेंट इज, तो स्प्रिंग कांस्टेंट यहाँ पर आपको दे दिया है। अच्छा, एक बात मैं आपको बता दूं कि ये जो स्प्रिंग कांस्टेंट दिया हुआ है ना आपको, इनमें ये हमेशा यूनिट आपको ऐसा यूनिट ही देंगे कि न्यूटन आपको पता है ऐसा यूनिट होता है फोर्स का, और मीटर भी पता है आपको ऐसा यूनिट होता है फोर्स का, ठीक है। तो ये आपको इसमें ही देंगे ताकि आप कंफ्यूज ना हो, मुश्किल ना हो, क्योंकि ये जो है वो दो चीज़ों से मिलके बन रहा है ना, दो चीज़ों का रेशो है स्प्रिंग कांस्टेंट, तो इसका यूनिट फाइंड करना भी थोड़ा मुश्किल हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। तो फोर्स पता करनी है हमने, चलें सोल्यूशन करते हैं। फॉर्मूला वही है, F is equal to K X. अच्छा, तो के क्या है हमारे पास फिफ्टीन और एक्स क्या है हमारे पास ज़ीरो पॉइंट थ्री, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास fifteen point fifteen multiply by zero point three. तो हमारे को जो है वो फोर पॉइंट फाइव न्यूटन की फोर्स चाहिए होगी अगर हम जो है वो डिस्प्लेसमेंट में इतना इजाफा लाना चाहते हैं। बिल्कुल कम डिस्प्ले, बिल्कुल कम जो है वो एक्सटेंशन आई हुई है, यानी बिल्कुल कम जो है वो डिस्प्लेसमेंट कवर हुआ है, तो इसलिए फोर्स भी कम चाहिए। यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट ज़्यादा कवर हुआ था तो इसलिए फोर्स भी ज़्यादा चाहिए थी, ठीक है। और ये चीज़ स्प्रिंग कांस्टेंट पे भी डिपेंड करती है कि कितनी फोर्स लगेगी, क्योंकि ये स्प्रिंग कांस्टेंट भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है फोर्स के। जितना ज़्यादा स्प्रिंग कांस्टेंट की वैल्यू होगी उतनी ही ज़्यादा हमें फिर फोर्स भी चाहिए होगी, ठीक है।
चलें, ये तो हमारे दोनों Numerical हो गए। अच्छा, एक चीज़ और है सेल्फ असेसमेंट क्वेश्चन में कि write two properties of spring, यानी दो खसूसियत बतानी है हमें स्प्रिंग की। अब थोड़ा सा शायद मुश्किल होगा आपके लिए कि क्या खसूसियत होती है स्प्रिंग की, तो चलें आ जाइए देखते हैं, और इसको मैं आपको कराता भी हूँ और समझाता भी हूँ ताकि बात आपको अच्छी तरह समझ में आए। तो दोनों Numerical आपने उतार लेने हैं और इंशाल्लाह ग्रुप वाले जो बच्चे हैं उनको मैं आगे भी इसके Numerical बनाकर अपने पास से शेयर करूँगा ताकि प्रैक्टिस भी आपकी हो सके। ठीक है, तो चलें आए इसको आगे करते हैं। तो यहाँ पर आपसे इन्होंने सवाल किया किया है, सवाल उतार देता हूँ मैं आपके लिए। यहाँ पर 4 है, ठीक है। पहले भी सेल्फ असेसमेंट के क्वेश्चन मैंने आपको करा दिए थे। तो राइट टू प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी मतलब खसूसियत, ठीक है। तो आपने दो खसूसियत बतानी है कि हम क्यों इस्तेमाल करते हैं स्प्रिंग को, स्प्रिंग को इस्तेमाल करने की क्या वजह है। तो चलें आइए मैं आपको बताता हूँ। तो स्टूडेंट सबसे पहली जो खसूसियत है स्प्रिंग की वो ये है कि हम इसमें जो है वो इलास्टिक एनर्जी को स्टोर कर सकते हैं, स्टोर यानी जमा कर सकते हैं। अब इलास्टिक एनर्जी की ज़रूरत क्यों पड़ती है कि एनर्जी को हमने स्टोर कर लिया, अब जहाँ पर हमें चाहिए वहाँ पर हमने यूज़ कर लिया। तो यहाँ पर लिखेंगे कि हम we can store, we can store elastic, elastic potential, potential energy, E N E R G Y, energy in, in spring, ठीक है। सबसे पहले तो ये हो गई। और फिर तो स्टूडेंट आपके पास जो दूसरी खसूसियत है स्प्रिंग की वो ये है कि spring are made from a variety of elastic material, यानी आप स्प्रिंग को जो है वो सिर्फ एक मेटल से नहीं, मतलब ये नहीं कि सिर्फ आयरन से ही आप स्प्रिंग बना सकते हैं, आप स्टील से भी स्प्रिंग बना सकते हैं, मुख्तलिफ और मटेरियल का इस्तेमाल करके भी स्प्रिंग बना सकते हैं। Springs are made from, from a variety of elastic material. Elastic यानी अब उसके अंदर जो है वो इलास्टिक ऐसा हो मटेरियल कि वो इलास्टिक, इलास्टिक जो है उसके अंदर जो है इलास्टिक प्रॉपर्टी मौजूद हो, यानी उसमें खिंचाव हो। ऐसा नहीं कि किसी भी मटेरियल से स्प्रिंग बन जाएगा, ख़ास मटेरियल चाहिए होते हैं। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि सिर्फ एक ही मटेरियल से बनेगा, मुख्तलिफ मटेरियल भी आप यूज़ कर सकते हैं स्प्रिंग को बनाने में, बनाने के लिए, ठीक है, मटेरियल्स। तो spring are made from a variety of elastic material. तो ये दो पॉइंट मैंने लिखा, लिखवा दिया आपको, तो इन दोनों को आप लिख लीजिएगा। तो ये जो है वो प्रॉपर्टीज है, यानी खसूसियत है, ठीक है, खसूसियत हो गई हमारे पास ये दो। तो उम्मीद करता हूँ लेक्चर अच्छी तरह समझ में आया होगा, कुछ ऐसा नहीं होगा जो समझ नहीं आया होगा।
लेकिन अगर कुछ पूछना हो तो पूछ लीजिएगा, इंशाल्लाह बता दूंगा। अच्छा, तो यहाँ पर एक बात याद रखिएगा कि इसके Numericals जो है वो प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा, पेपर में आ सकते हैं और ये खुद पूरा टॉपिक भी आ सकता है जो है वो पेपरों में। तो अगर आप ग्रुप में ऐड होना चाहें तो 500 हमने फ़ीस रखी है ग्रुप की, जिसमें नोट्स भी देंगे, लेक्चर और तमाम चीज़ें उसमें मिल जाएंगी। नोट्स तमाम फ्री मिलेंगे, नोट्स की फ़ीस अलग से पे नहीं करनी होगी। और मॉडल पेपर, गैस पेपर और बुक का पीडीएफ और जो भी चीज़ें होंगी वो इंशाल्लाह हम उसमें दे देंगे आपको। और पूरे साल की फ़ीस है ये, ठीक है, एक महीने की नहीं है। पूरे साल में सिर्फ एक ही बार 500 फ़ीस देनी है आपने। तो I hope आपको बात समझ में आ गई होगी। अगर कुछ नहीं समझ में आया तो पूछ लीजिएगा। आखिर में ज़रूर कहूँगा कि चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, हो सके तो दोस्तों में भी ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा।